बड़ी खबर का रुख करते हैं। ERCP को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बयान, कहा कि Rajasthan में चल रहे काम को रुकवाने का प्रयास किया जा रहा है। इस काम को रोकने के लिए मध्य प्रदेश सरकार सुप्रीम कोर्ट में गई है। इसे केंद्र सरकार और Rajasthan केंद्रीय मंत्री एक्सपोज हो गए हैं। एक राज्य के हितों को बलि देने के लिए एक bjp शासित राज्य आगे आया है। काम रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया गया है। प्रधानमंत्री जी को इस मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए। किसके इशारे पर मध्य प्रदेश सरकार सुप्रीम कोर्ट गई है? Rajasthan की जनता में बहुत आक्रोश है, इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, नतीजे भुगतने पड़ेंगे। नोनेरा बांध के निर्माण को लेकर मध्य प्रदेश सरकार पहुंची सुप्रीम कोर्ट और कोटा जिले में काली सिंध नदी पर बड़ौद के पास बन रहा है नोनेरा बांध। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने क्या कुछ कहा, सुनिए जरा।
प्रदेश सरकार का सुप्रीम कोर्ट जाना ERCP को लेकर के, उससे मैं समझता हूँ कि जो Rajasthan के मंत्री हैं, जल संसाधन मंत्री, उनके बातों की पोल खुल गई। प्रधानमंत्री जी ने यहाँ पर कहा, मोदी जी ने दौसा के अंदर नया फॉर्मूला दिया था, वो भी एक्सपोज हो गया। जो bjp के शासन में जिस प्रकार से योजना बनी थी सोच समझ करके, मध्य प्रदेश Rajasthan के अंदर जो बीच में समझौता हुआ उसका आधार पर बनी थी, और 2010 की गाइडलाइन जो थी जल केंद्रीय जल आयोग की, उसके आधार पर बनी है। उसके बावजूद भी जिस प्रकार से Rajasthan में जो काम चल रहा है, उस काम को नौनेरा बांध का उस काम को रुकवाने के लिए चले गए मध्य प्रदेश वाले। पूरी तरह केंद्र सरकार के मंत्री और केंद्र सरकार खुद ही एक्सपोज हो गई है कि एक राज्य के हितों को बलि देने के लिए किस प्रकार से bjp राज्य आगे आया है और सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर दिया कि काम भी रोक दो। इससे बड़ी अनफॉर्चुनेट बात क्या होगी। मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री जी को हस्तक्षेप करना चाहिए। अभी आके गए Rajasthan, वो पूरे केस को दिखवाए। मध्य प्रदेश को किसके इशारे पे गए वो लोग, ये सोचने की बात है। Rajasthan की जनता में बहुत आक्रोश है, उसको बर्दाश्त नहीं करेगी, नतीजे भुगतने पड़ेंगे, इतना मैं कह सकता हूँ। प्रदेश।
तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को आप सुने, वो कह रहे हैं कि Rajasthan की जनता इसको बर्दाश्त नहीं करेगी, नतीजे भुगतने पड़ेंगे।
मध्य प्रदेश सरकार सुप्रीम कोर्ट गई है। दरअसल केंद्र सरकार से लगातार Rajasthan सरकार मांग कर रही है कि इसको राष्ट्रीय परियोजना घोषित की जाए। Rajasthan के पेटे से इस वक्त एक भी राष्ट्रीय परियोजना नहीं है, जबकि देश के अंदर 16 राष्ट्रीय परियोजनाएं चल रही हैं। बार बार Rajasthan सरकार मांग कर रही है कि इसे राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दिया जाए, लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बजट में अलग से ERCP को लेकर वित्तीय प्रावधान किए और उस वित्तीय प्रावधान के जरिए ही नोनेरा बांध का निर्माण किया जा रहा है। मेरे सहयोगी नरेश शर्मा जुड़ गए। नरेश, ऐसा लगता नहीं कि सियासी तौर पर 2023 के चुनाव से पहले यह मुद्दा ठंडा पड़ने वाला है, उल्टा इसमें हर दिन एक नई चिंगारी लगती है सियासी तौर पर, और यह वाकई में Rajasthan के लिए गंभीर मुद्दा है। अगर Rajasthan अपने पेटे से ERCP को कंप्लीट करना चाहता है तो इसमें मध्य प्रदेश को समस्या क्या है?
बिल्कुल, देखिए तेरह हजार करोड़ रुपए का प्रावधान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बजट में इसका किया था ERCP को लेके कि भले ही केंद्र सरकार इसको राष्ट्रीय परियोजना घोषित ना करे, वो मांग अपनी रखेंगे, लेकिन इसका काम भी चलता रहेगा और Rajasthan सरकार जो है वो अपने बजट से इस प्रोजेक्ट को पूरा कराएंगे।
जी।
नोनेरा बांध जो है उसका निर्माण कार्य चल रहा था, पहले से चल रहा था, लेकिन अब जब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बड़ा बयान दिया है और उन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश सरकार है इस बांध को रुकवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में गई है। उन्होंने सीधा सीधा एक बार फिर जो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री है उन पर आरोप लगाया और कहा है कि वो एक्सपोज हुए हैं, क्योंकि आखिर ये बताया जाए कि किसकी शह पे मध्य प्रदेश सरकार है वो सुप्रीम कोर्ट गई है, क्योंकि ये Rajasthan के हित का मामला है और अगर Rajasthan के हित के खिलाफ अगर कोई भाजपा शासित राज्य इस तरह का एक्शन लेता है तो ये बताता है कि कोई न कोई इसके पीछे कोई ताकत है, कोई षड्यंत्र है, कोई ऐसी नीति है। तो ऐसे में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अभी ये बयान, जब रायपुर जा रहे हैं मुख्यमंत्री, कुछ देर बाद टेक ऑफ करने वाले हैं वो जयपुर एयरपोर्ट से congress के अधिवेशन में शामिल होने के लिए, उससे पहले महत्वपूर्ण बयान देखे गए हैं, क्योंकि आप आपने जैसे कहा कि ये ऐसा मुद्दा है जिसकी चिंगारी है वो बंद होने वाली नहीं है, खत्म होने वाली नहीं है, क्योंकि जब से ये ERCP का मुद्दा छाया है, जब से सरकार ने बजट में इसकी घोषणा की और इस बार भी इसमें अलग से प्रावधान किए, और जब प्रधानमंत्री narendra modi दौसा आए थे तब भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जब वीसी के माध्यम से वो जुड़े थे तो अपनी बात कही थी, तब भी उन्होंने कहा था, उन्होंने जयपुर और अजमेर की जो सभाएं हैं उनमें जो भरोसा दिलाया था प्रधानमंत्री narendra modi ने, उसको याद दिलाया था। तो इसको लेके लगातार चर्चा हुई है, लगातार आरोप प्रत्यारोप भी हुए हैं। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री है, उन्होंने अपनी बात कही थी कि क्या दिक्कतें आ रही है, किस तरह से अगर इसमें करेक्शन करके प्रोजेक्ट को किया जाता है तो उस पर आगे विचार किया जा सकता है। प्रधानमंत्री narendra modi भी स्पष्ट कर गए हैं कि किस तरह से एक नई नया जो तरीके से इस प्रोजेक्ट को बनाया जा सकता है, क्या क्या होना है, और इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार और Rajasthan सरकार के पास में ड्राफ्ट भेजा गया है और दोनों राज्य अगर सहमति देते हैं तो उस प्रोजेक्ट पे काम करने का उन्होंने भरोसा भी दिलाया था। लेकिन इस बीच अब चूंकि जो Rajasthan के जो हिस्से में जो काम हो रहा था, ERCP का मुद्दा जो है उसमें अगर कोई बांध बन रहा है और उस बांध को रोकने के लिए कोई दूसरे राज्य की सरकार कोर्ट में जाती है तो बड़ा मुद्दा है। और जिस तरह से मुख्यमंत्री ने तेवर दिखाए हैं, जैसे कि मुख्यमंत्री ने कहा है कि ये बर्दाश्त नहीं होगा और इसका जो खामियाजा भुगतना पड़ेगा, यानी कि Rajasthan सरकार भी कहीं ना कहीं अब लगता है कि उसी तरह से जवाब दे सकती है।
जी
अगर वो कोर्ट में गए हैं तो फिर Rajasthan सरकार भी इस तरह का कदम।
नरेश, क्या इसको इस नजरिए से भी देखा जा सकता है क्योंकि नोनेरा बांध का काम लगभग लगभग पूरा होने की स्थिति में है और Rajasthan सरकार इसको अपने मत से पूरा कर रही है, क्या ये एक बड़ा मुद्दा? क्योंकि अगर आपत्ति होनी थी तो शुरुआती फेज में हो सकती थी, 2018 में हो सकती थी, 2023 में क्यों?
देखिए, आपने सही कहा, 2018 में इस बांध के काम की शुरुआत हुई थी और पाँच साल में इसे पूरा होना था, यानी इस साल तक ये पूरा होना था। तो ऐसे में अगर उसको रोका जा रहा है, और ये जो बांध है ये ERCP का जो प्रोजेक्ट है उसी का एक हिस्सा माना जा रहा है, क्योंकि तेरह जिलों में जो है इससे पानी सप्लाई होना है। इस प्रोजेक्ट से जनता को पानी पेयजल मिलना है और साथ में सिंचाई का पानी भी है। तो ऐसे में जो कहा कि अगर इस बांध से दिक्कत थी तो जो शुरुआती दौर था तब भी इसको लेके इस तरह का मामला हो सकता था, लेकिन काम चल रहा था और अचानक जब ERCP को लेके Rajasthan सरकार लगातार केंद्र से मांग कर रही है, लगातार जो है वो पत्र लिखे जा रही हैं Rajasthan सरकार, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पत्र लिखे हैं, हर जो मंच जो उनको मिलता है, चाहे प्रधानमंत्री के साथ मंच मिला हो, वीसी के माध्यम से मिला हो, या जो विभिन्न जनसभाएं हैं, खासकर पूरी Rajasthan के जिलों में जब मुख्यमंत्री गए तो उन्होंने ERCP का मुद्दा उठाया है।
जी
तो ये तो मान के चलिए कि ERCP का मुद्दा है, काफ़ी ज्वलंत मुद्दा है, और चूंकि Rajasthan में विधानसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में मुद्दा भी छाया रहेगा, खासकर पूरी Rajasthan की बात करें जो सत्ता की कुंजी कही जाती है विजेंद्र, कि वहाँ सत्ता की कुंजी होती है, तो ऐसे में ERCP का मुद्दा है वो छाया रहेगा।
जी
अब किस तरह से आगे ये आगे करवट लेता है मुद्दा, ये देखना होगा।
जी
लेकिन ये है,
लेकिन नरेश, सात सौ बावन गांव हैं जिनको प्यास बुझाने का काम नोनेरा बांध को करना है। अब अगर इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और भगवान ना करे कि स्टे हो जाए, तो सात सौ बावन गांव जो उम्मीद लगाकर बैठे थे कि साल के अंत में उनको पीने को पानी मिलेगा, चुनावी साल में उनके मुंह से पानी छीनने का काम किया जा रहा है।
बिल्कुल, देखिए 700 से अधिक जो गांव जिनकी आपने बात की है, हर एक जो फेज है, ये जो प्रोजेक्ट है ERCP का, जो Rajasthan के तेरह जिलों का जो मुद्दा है, हर फेज में उस जिले से संबंधित, उस क्षेत्र से संबंधित जो गांव है उनको पानी मिलेगा, न केवल पेयजल मिलेगा बल्कि सिंचाई का पानी भी मिलता है।
जी।
तो अगर ऐसे में एक बांध पर अगर रोक लगती है, आपने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट इस पर कुछ फैसला करता है, कोई नेगेटिव जो फैसला Rajasthan के तरफ आता है, तो इससे बिल्कुल एक बड़ा नुकसान होना है, लोगों को पानी नहीं मिलेगा और जो सिंचाई का पानी है उससे महरूम रहेंगे। लेकिन अब देखना ये होगा, बड़ी चीज़ ये है कि अभी चूँकि मुख्यमंत्री का बयान कुछ देर पहले ही आया है, तो ऐसे में मुख्यमंत्री ने तैयारी भी की होगी कि Rajasthan सरकार अब इस पर क्या कदम उठाए, किस तरह से अगर सुप्रीम कोर्ट में मामला जाता है तो किस तरह से पुरजोर तरीके से Rajasthan की तरफ से इस मामले को बखूबी रखा जाए और बताया जाए कि क्यों ज़रूरत है, क्यों किया जा रहा है।
जी
और ख़ासकर जब Rajasthan में कोई काम हो रहा है तो उसके खिलाफ दूसरा प्रदेश अगर कोर्ट में जाता है, ये
जी ठीक है नरेश, अगर मैं गलत हूं तो मुझे सही कीजिएगा। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की सरकार थी, मध्य प्रदेश के अंदर बाकायदा बांधों का निर्माण हो रहा था, अनापत्ति पत्र के लिए बाकायदा Rajasthan से सचिव वहां गए थे, वहां जाकर सिग्नेचर किया गया था और वहां बांधों का निर्माण किया गया था। क्योंकि सियासत अपनी जगह और जनता से जुड़े मुद्दे अपनी जगह, और यहां जो ERCP का पानी है वो तो Rajasthan के अंदर आता हुआ आउटफ्लो का पानी है, उस पर मध्य प्रदेश का वैसे भी हक नहीं है, तो उसको रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना क्या आपको लगता है सिर्फ सियासी मुद्दा है?
देखिए, जिस तरह से बयान आया है उससे तो लगता है कि मुद्दा ना भी हो तो अब सियासी बन जाएगा। और जहां तक आपने बात कही कि जब मध्य प्रदेश में काम हो रहा था, तो देखिए ये बात मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी दोहरा चुके हैं कि जब एमओयू हुआ था और उस एमओयू के तहत मध्य प्रदेश ने अपने हिस्से में काम किए थे, तब कभी Rajasthan ने आपत्ति नहीं की। लेकिन जब Rajasthan की बारी आ रही है तो मध्य प्रदेश उस पर आपत्ति क्यों कर रहा है? जब Rajasthan अपने हिस्से में काम कर रहा है, अपने यहाँ बांध बना रहा है, अपने यहाँ प्रोजेक्ट शुरू कर रहा है, बजट Rajasthan का है, तो दूसरे प्रदेश को उससे क्या आपत्ति है? क्योंकि जब Rajasthan ने एनओसी दी थी, जब मध्य प्रदेश में काम हुए थे, तो Rajasthan ने किसी तरह की आपत्ति नहीं की थी। तो ये सवाल पहले भी उठा विजेंद्र कि आखिर मध्य प्रदेश को आपत्ति क्यों है, जबकि अभी मध्य प्रदेश के हिस्से में तो कोई काम हो ही नहीं रहा Rajasthan के हिस्से।
जी। और पानी भी नहीं है, पानी भी आउटफ्लो का पानी है जो बहकर चला जाता है, उस पानी को हम संजो कर अगर Rajasthan में लोगों की प्यास बुझा रहे हैं तो वैसे भी समस्या नहीं। लेकिन क्योंकि आप सियासी तौर पर बेहतर तरीके से समझते हैं तो जरा यह समझाइए, तीन मुद्दे हैं इस वक्त जिसमें मैं congress वर्सेस bjp नहीं, मैं सीधे तौर पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत वर्सेस केंद्र सरकार कह रहा हूं। तीन मुद्दे, पहला केंद्र की एनपीएस और Rajasthan की ओपीएस, इस मुद्दे पर bjp लगातार घिर रही है। निर्मला सीतारमन हाल ही में आई, उन्होंने कहा कि हम पैसा वापस नहीं देंगे। दूसरा, रिफाइनरी, जितनी तेजी से काम हुआ उसको लेकर अभी बाकायदा पेट्रोलियम मंत्री आए, उन्होंने कहा कि 2500 करोड़ दो वरना 10 परसेंट वापस ले लिया जाएगा। निशाने पर मुख्यमंत्री गहलोत। तीसरा, ERCP, Rajasthan में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अपने मत से इसको पूरा कर रहे हैं, तो अब इसमें भी सियासत आ रही है। क्या मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के वो काम जो सीधे जनता से जुड़े हैं उनको रोकने की कोशिश की जा रही है?
कल मैंने मुख्यमंत्री से इस बारे में सवाल किया था जब उन्होंने बजट से जुड़ी मीटिंग ली थी, तब उन्होंने कहा था कि Rajasthan में चुनाव आने वाले हैं, तो ऐसे में वहाँ के मंत्री तो आएंगे ही और Rajasthan में किस तरह से हलचल पैदा की जाए इसकी कोशिश तो करेंगे ही, क्योंकि मुकाबला congress की सरकार से, ये मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कहना था। रिफाइनरी का जो मुद्दा था जिसमें जिस तरह से बयान आया और कहा कि Rajasthan की हिस्सेदारी है वो घट सकती है, ओपीएस के मुद्दे को लेकर भी केंद्रीय मंत्री का यहाँ पे जयपुर में ही उनका बयान आया। तो दो महत्वपूर्ण बिंदु पे उनका बयान आ चुका है। और ERCP को लेकर भी जो केंद्र के मंत्री है, केंद्र सरकार है, खुद प्रधानमंत्री है, उनका बयान आ चुका है। तो ऐसे तीन जो मुद्दे आपने गिनाए ये बिल्कुल बड़े मुद्दे होंगे, आने वाले विधानसभा चुनाव के बड़े सियासी मुद्दे होंगे और इन मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाएगा, क्योंकि ओपीएस कर्मचारियों से जुड़ा मुद्दा है और मुख्यमंत्री ने कहा भी है, आपको ध्यान होगा दो तीन दिन पहले जब मीटिंग थी, एक पब्लिक मीटिंग थी, उन्होंने कहा भी था कि अगर सरकार रिपीट नहीं होती है तो ओपीएस छीन ली जाएगी, ओपीएस नहीं मिलेगी।
जी।
यानी मुद्दा तो ये बनता जा रहा है, सीधा सीधा कर्मचारी को मुद्दा है। रिफाइनरी का मुद्दा अगर हम पश्चिमी Rajasthan की बात करें तो वहाँ वहाँ की जनता से जुड़ा मुद्दा है, क्योंकि वहाँ पे हजारों लोगों को रोजगार प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से इससे मिलने वाला है। और ये भी प्रोजेक्ट जो है कह सकते हैं लंबे समय से राजनीति के भवन में हिचकोले खाता नजर आ रहा था। अब धीरे धीरे ऐसा लगता है कि ये ठीक होगा, सही होगा, लेकिन अचानक जो केंद्र सरकार के मंत्री का बयान आना तो उस पर भी एक बहस है। तीसरा ERCP, ERCP तो आप मान के चलिए कि ओपीएस और ERCP ये दो महत्वपूर्ण मुद्दे इसलिए हैं कि ओपीएस सीधा सीधे कर्मचारी जो प्रदेश के हर जिले में उसको इफेक्ट करेंगे और ERCP तेरह जिले, तेरह जिलों का मतलब है कि अगर वहाँ पे कोई भी इस ERCP के मद्देनज़र वोटों का गणित बिगड़ता बनता है तो सरकार बनती बिगड़ती है। इसीलिए इसको कहा जाता है कि पूर्वी Rajasthan वो सत्ता की कुंजी है और वहाँ पे क्या उस प्रभाव पड़ता है, वहाँ के मतदाता किस तरफ रुख करते हैं, वो सत्ता बनाते हैं। तो ऐसे में ERCP का मुद्दा है अभी विजेंद्र छाया रहेगा, क्योंकि इससे पहले अगर हम congress की बात कर ले तो congress ने वहाँ पे आंदोलन किए हैं, सभाएं की है और वहाँ पे पैदल मार्च तक निकाले हैं।
जी।
हर ज़िले में congress के जो यहाँ के जो नेता है जयपुर से भेजे गए थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और लोगों को बताया था कि ERCP के लिए Rajasthan सरकार क्या कर रही है, केंद्र क्या अड़चन डाल रही है और क्यों वो ज़रूरी है। और दूसरी बड़ी बात, ये ERCP का मुद्दा ऐसा है कि ये मुद्दा मुख्यमंत्री इसलिए भी ज़्यादा बखूबी उठा पा रहे हैं क्योंकि ये प्रोजेक्ट भाजपा सरकार का था।
जी।
तो मुख्यमंत्री का आरोप है कि भाजपा सरकार के प्रोजेक्ट को भाजपा की केंद्र सरकार ही नहीं होने दी जा रही है, तो इससे बड़ी विडंबना क्या होगी।
और ERCP को लेकर तो रिफाइनरी को लेकर एक और बड़ा मुद्दा है कि जब जब चुनावी साल होते हैं उसी वक्त ये बहुत ज्यादा एक्टिव और सक्रिय होते हैं।
और।
रिफाइनरी का मुद्दा ले लीजिए, 2005 से शुरू हुआ, 13 में शिलान्यास, 17 के अंदर कार्य शिलान्यास और अब 23 के अंदर फिर से उसको लेकर सियासत। नरेश, शुक्रिया तमाम जानकारी।